हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Mafuja -Ki -Rasoi। दोस्तों आज फिर से दोपहर की मेनू आप लोगों के सामने लेकर आ गई हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर बैंगन की फ्राई बनाना स्टार्ट कर दिया, ऑलमोस्ट ये बन भी चुकी है। और इस साइड पे देखिए मैंने मछली की अंडा को बनाना स्टार्ट कर दिया और ये भी ऑलरेडी 80% तक बन चुकी है। यहाँ पर देखिए मछली और आलू को फ्राई कर लिया है और बैंगन को छोटे-छोटे पीसेस पे कट करके इस, इसको पानी में डुबो के रखा ताकि बैंगन काला ना पड़े और आलू बैंगन से मछली की करी बनेगी। घर में धनिया पत्ता नहीं था तो इसीलिए मैंने थाई कोरिएंडर ले लिया है और आप लोगों को दिखाया था मैंने, हमारे घर में ही इसका पौधा है। और देखिए कढ़ाई पर तेल भी डाल दिया गर्म होने के लिए और इधर मैं एक कटोरी पे मसाला तैयार कर रही हूँ। हाफ चम्मच से थोड़ा कम ले लिया हल्दी पाउडर और हाफ चम्मच से थोड़ा ज़्यादा ले लिया लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर लिया एक चौथाई चम्मच और लिया है नमक स्वाद अनुसार। फिर पानी डालकर मैंने मसाला तैयार कर लिया। तेल जो है गरम हो चुका है। अब दिया है इसमें डाल दिया है एक चुटकी कलौंजी और कलौंजी चटकने पर डाल दिया हूँ मैंने यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज। और दूसरी तरफ देखिए मछली का जो अंडा है ये बिल्कुल रेडी हो गया है। और ये देखिए इस प्याज गोल्डन हो गया और मैंने डाल दिया मसाला का मिक्सचर और थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था कटोरी पे तो मैंने थोड़ा और पानी इसमें डाल दिया। अब देखिए ये उबलने लगा है और अब मैं इसमें डाल दूँगी फ्राई किया हुआ आलू, क्योंकि आलू को पकने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसलिए सबसे पहले मैंने आलू डाल दिया। और अब देखिए आलू कम से कम 50% तक कुक हो चुकी है। अब मैं डाल दूँगी इसमें कटी हुई बैंगन। इधर देखिए मैंने चावल भी चढ़ा दिया। अब देखिए आलू और बैंगन को तब तक भुनेंगे जब तक तेल सेपरेट नहीं हो जाएगा। अब देखिए आलू और बैंगन की साइड में जो है वो तेल दिखाई दे रही है, तो अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी और इसका झोल रेडी कर लूँगी। अब इसको अच्छी तरह से हम एक उबल आने देंगे। एक उबल आने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी फ्राई किया हुआ मछली के पीसेस को। अब इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और फिर यहाँ इसे 3 से 4 मिनट तक अच्छी तरह से पकने देंगे ताकि बैंगन जो है वो अच्छी तरह से पक जाए।
अब देखिए इधर हमारा जो चावल है वो भी उबलने लगा है, तो चावल भी रेडी हो रहा है इस तरफ। और देखिए अच्छी तरह से उबल आ गया है और तीन से चार मिनट तक पक भी गया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी थाई कोरिएंडर और इसे एक मिनट और पकने दूँगी। अब देखिए यहाँ पर ले लिया है सिसिंडा और सिसिंडा में डाल देंगे थोड़ी सी नमक और इसे मचल देंगे। हम लोगों को सिसिंडा बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने एक और वीडियो डाला था, उसमें भी आप लोगों को दिखाया था कि आलू और सिसिंडा की भाजी बनेगी, सूखी भाजी। पर आज सिसिंडा की आलू नहीं, एक सिर्फ सिसिंडा की ही भाजी बनेगी। तो सिसिंडा को मैंने अच्छी तरह से मसल के इसे धोकर साफ़ कर लिया। तो सिसिंडा की भाजी बनाने के लिए कढ़ाई पे तेल डालकर लाल मिर्च और प्याज को गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे और फिर हम डाल देंगे साफ़ किया हुआ सिसिंडा को। अब मैं इसमें डाल दूंगी नमक स्वाद अनुसार। सिसिंडा की भाजी हो या किसी और सब्ज़ी की ही सूखी भाजी हो, इसमें आप थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर पाउडर जो है वो डाल के देखिए, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। कुछ कुछ लोगों को हल्दी अच्छा नहीं लगता है सूखी भाजी पर पर हमें बहुत अच्छा लगता है, तो हम लोगों ने थोड़ा सा हल्दी और जीरा पाउडर इस भाजी में डाल दिया। अब देखिए हमारा दोपहर का मेनू रेडी हो चुकी है। ये देखिए चावल और फिर देखिए सिसिंडा की भाजी, मछली की अंडा और फिर हमारा Fish Curry और बैंगन की फ्राई। तो रेडी है ये सब मेनू। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपने लिए खाना सर्व कर लिया है। तो लिया है चावल और एक टुकड़ा नींबू और फिर लिया है सिसिंडा की भाजी और साथ में एक टुकड़ा लाल मिर्च भी ले लिया है और मछली की अंडा। नींबू को थोड़ा निचोड़ के ये भाजी और अंडा के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। आज मैंने दाल नहीं बनाया तो मैं दाल को बहुत मिस कर रही हूँ, पर ये खाने में बहुत अच्छा लगा था। ये मछली का अंडा और सिसिंडा की भाजी भी बहुत अच्छा लगा, वो रोटी के साथ और अच्छा लगता। अब ले ले लिया है मैंने मछली की करी। मुझे बैंगन इतना पसंद नहीं है तो मैंने आलू और मछली की सिर की पार्ट ले लिया है और ये भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो कैसा लगा वीडियो? अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए। तो आप लोगों से मिलती हूँ मैं एक और वीडियो के साथ और तब तक के लिए बाय, thank you.